हाय दोस्तों, मैं दुर्गेश जायसवाल। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे भारत का संवैधानिक विकास। अगर हम भारत का संवैधानिक विकास पढ़ते हैं, यदि हम ये भारत का संवैधानिक विकास पढ़ते हैं तो भारत का संवैधानिक विकास में हमें दो दृष्टिकोण दिख रहे हैं। देखिए, एक तरीका तो ईस्ट इंडिया कंपनी से है, फिर एक क्या है ब्रिटिश के क्राउन के अंतर्गत। तो दो तरीका दिखाई देता है। लेकिन वास्तव में जो भारत का संविधान बना वो किसी एक निश्चित समय पर बनकर तैयार नहीं हुआ। यह इन कई वर्षों के अंतराल पर, इन कई वर्षों के लगातार परिवर्तन के पश्चात हमें भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ या बनकर मिला। वास्तव में अगर देखा जाए तो अभी भी संविधान की प्रक्रिया लगातार बनने की प्रारंभ है। इससे हम लोग आगे पढ़ेंगे ये किस प्रकार से है, संवैधानिक संशोधन क्या है। लेकिन अभी हम लोग ये पढ़ेंगे कि जो भारत का संवैधानिक इतिहास है वह कैसे प्रारंभ हुआ। वास्तव में जो भारत का संवैधानिक इतिहास है वह तो प्रारंभ जो हुआ था वह हुआ था आपका 1600 ईस्वी से, लेकिन उसे प्रारंभ होने की प्रक्रिया और बाकी चीज़ों को हम लोग एक साथ अध्ययन करेंगे। लेकिन तब तक के लिए ये जान लेना है कि जो भारत का संविधान है, भारत की जो संविधान है उसका जो विकास है वो दो तरीके से है। पहला तो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, माने ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आई तो उसने क्या किया, उसने भी संविधान का विकास किया। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत, अभी इन सभी को हम लोग अलग अलग करके पढ़ेंगे, लेकिन अभी यह जानना जरूरी है कि भारत का संवैधानिक विकास दो तरीके से होता है। पहला तो ईस्ट इंडिया कंपनी, तो ये जानते हैं हम ईस्ट इंडिया कंपनी कब आई, तो ईस्ट इंडिया कंपनी आई आपकी 1600 में, ठीक। उसके बाद ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश क्राउन कब छीना गया अभी हम जानते हैं। अठारह सौ सत्तावन क्रांति साथ आप लोगों ने पढ़ा भी होगा और नहीं पढ़ा होगा तो आगे इतिहास हम लोग पढ़ेंगे। अठारह सौ सत्तावन क्रांति महत्वपूर्ण है। इसके बाद जब क्रांति होती है उसके बाद कंपनी के शासन ब्रिटिश क्राउन के हाथ चला जाता है। उसके बाद भी हम लोग देखेंगे किस तरह से परिवर्तन हुए या किस तरह से प्रक्रम आगे बढ़ा। इसी क्रम में हम लोग अभी जो पढ़ना है वो आगे हम लोग अभी लगातार पढ़ेंगे। लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि जो भारत का संविधान है या भारतीय संविधान की जो विकास की प्रक्रिया है वह एक ऐतिहासिक दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऐसे तो हमें लगता है कि संविधान बने जो प्रक्रिया बड़ा आसान होगी, बड़ा कम समय बनकर तैयार हुआ होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके लिए देखिए हम लोग देखना आ, आ, पढ़ने का प्रयास करते हैं। अगर हम देखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी, अगर हम ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत देखते हैं तो हमें यह दिखाई देता है कि ईस्ट इंडिया के अंतर्गत जो सबसे पहला शुरू हुआ वो था आपका रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ तिहत्तर पढ़ेंगे। फिर उसके बाद तुरंत पिट्स इंडिया एक्ट आया और सत्रह सौ चौरासी। अभी सभी को क्रम से अलग अलग पढ़ेंगे। अभी बस ये जानना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत संवैधानिक विकास कैसे हुआ। फिर चार्टर एक्ट आया सत्रह सौ तिरानवे का, फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह का, फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस का। इसी क्रम में फिर आपका और आगे आएगा चार्टर एक्ट आपका चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, मतलब एक, आ, इसकी जस्ट बाद आपका आएगा कि चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, तो ये भी आपके लिए इसके बाद अठारह सौ तैंतीस के बाद, मतलब ये देख, लगभग देख रहे हैं ना, यहाँ से अगर हम देखना शुरू करें तो तिहत्तर के बाद बीस वर्ष में आ रहा, लेकिन पिट्स इंडिया एक्ट आ गया चौरासी में, उसके बाद तिरानवे, तिरानवे के बाद बीस वर्ष में, ठीक है, इसके बाद बीस वर्षों में आया, फिर बीस वर्षों में, फिर अगला आएगा अट्ठारह सौ तिरपन में चार्टर एक्ट। फिर अगर देखते हैं ब्रिटिश क्राउन की बात करते हैं तो ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत भारत शासन अधिनियम अट्ठारह सौ अट्ठावन आया, फिर भारत परिषद अधिनियम अट्ठारह सौ इकसठ आया, फिर भारत परिषद अधिनियम अट्ठारह सौ बानवे आया, फिर भारत परिषद अधिनियम ये उन्नीस सौ नौ में आया, फिर भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस आया, फिर भारत परिषद अधिनियम आपका आएगा इसके जस्ट बाद उन्नीस सौ पैंतीस में आएगा, फिर भारत का स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इसी क्रम में ये आगे बढ़ता जाएगा। ऐसा नहीं कि क्या इसकी मूलभूत ढांचा या, या कहीं ना कहीं यहीं पे समाप्त हो जाती है। तो ये संवैधानिक जो विकास की प्रक्रिया भी देखिए, सभी पॉइंट को भी हम लोग अलग अलग से पढ़ेंगे, लेकिन अभी बस यही जानना जरूरी है कि क्या हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है। जैसे आगे हम लोग देखेंगे, आगे देखा हम लोगों ने कि यहाँ पे भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस आया, भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस आया। इसी क्रम में हम लोग और आगे बढ़ते। अब हम लोग देखते हैं कि भारत का संवैधानिक इतिहास कैसे बढ़ा। देखिए, अगर हम ये देखें कि भारत का संवैधानिक इतिहास सन 1600 से प्रारंभ हुआ। 1600 में क्या घटना घटी आपको पता ही है कि 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार करने के लिए आई थी। पहले उसका उद्देश्य था कि भारत में जाएंगे तो भारत में व्यापार करेंगे, लेकिन उसके बाद क्या होता है, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, अभी आगे पढ़ेंगे, एलिजाबेथ प्रथम के नेतृत्व में पहले ये हुआ कि पंद्रह साल तक भारत में यह कंपनी व्यापार करेगी, उसके बाद फिर वह वापस चले जाएंगे। लेकिन इस समय जब वो अपना शासन प्रारंभ किए सोलह सौ में एलिजाबेथ प्रथम के माध्यम से, क्या तारीख को देखिए, ये डेट भी पूछा जाता है कभी कभी, इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सोलह से। तो आ, कंपनी का जो प्रशासन था एक परिषद को सौंपा गया, जिसके शिखर पर क्या होता था, एक गवर्नर होता था, और गवर्नर के साथ साथ क्या होता थे, चौबीस अन्य सदस्य होते थे, इसे गवर्नर और उसकी परिषद कहते थे। लेकिन आगे जो हम लोग को पढ़ना है वो वो हम लोग के लिए महत्वपूर्ण है। तो आगे हम लोग जो देखते हैं कि भारत का जो संवैधानिक इतिहास था वह सन सोलह सौ से प्रारंभ होता है तथा उन्नीस सौ पचास में इसकी इतिश्री होती है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। अब इकतीस दिसंबर उन्नीस सोलह सौ से प्रारंभ होता है और उन्नीस सौ पचास में छब्बीस जनवरी को इसकी इतिश्री होती है, इतिश्री हो जाती है। तो लगभग तीन सौ पचास वर्षों की इस यात्रा को पूरी कर हमारा संविधान इस स्थिति तक पहुंचा है। और आज भी जानते हैं हम कि परिवर्तन आज भी इसमें जारी है। मतलब परिवर्तन का मतलब संविधान संशोधन होते हैं तो कहीं ना कहीं वो संविधान का हिस्सा बन जाता है। आगे हम लोग देखते हैं भारत का जो संवैधानिक इतिहास है वह ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 के साथ प्रारंभ हो जाता है। अगर ये पूछ दिया जाए भारत के संवैधानिक इतिहास कब वो प्रारंभ होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ ही प्रारंभ हो जाता है। अब आगे देखते हैं हम लोग कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना एलिजाबेथ प्रथम द्वारा, एलिजाबेथ प्रथम द्वारा सन 1600 के एक राजलेख द्वारा की गई। अगर ये प्रश्न पूछ लेता है कि भैया जी ये बताइए कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, तो एलिजाबेथ प्रथम के समय हुई थी, या उन्होंने किया था, कब किया था, 1600 में किया था, किससे, एक राजलेख के द्वारा। तो इसी राजलेख के माध्यम से ये पता चल जाता है कि कंपनी ने क्या किए, अपनी स्थापना कर दिया। ठीक है, और जैसे कंपनी का स्थापना होती है वैसे क्या होती है, भारत के संविधान की जो इतिहास होती है वह कहीं ना कहीं प्रारंभ हो जाती है। अब आगे देखते हैं हम लोग, आगे इल्बर्ट, सी इल्बर्ट के अनुसार कंपनी की विधायी शक्तियां यद्यपि अत्यंत सीमित सीमित थी, लेकिन इसका ऐतिहासिक महत्व था, क्योंकि उन्होंने भी आंग्ल भारतीय विधि संहिताओं के निर्माण एवं विकास की नींव रखी थी। अब इल्बर्ट के अनुसार क्या था, कंपनी की जो विधायी शक्तियां थी, जो विधायी जो विधायी आपकी शक्ति थी, क्योंकि देखिए ये शक्तियां जो थी ये भी इनका भी ऐतिहासिक महत्व है। महत्व क्या था, इन्होंने भी आंग्ल भारतीय विधि संहिताओं के निर्माण में की नींव रखी थी। आगे देखिए, आगे जो ये महत्वपूर्ण ज्यादा है, सन 1726 के राजलेख द्वारा कंपनी ने व्यापार के साथ साथ विधि एवं न्याय के क्षेत्र में भी कदम रखना शुरू कर दिया। यहां से आपके प्रश्न आ चुके हैं। 1700, ध्यान दीजिएगा, 1726 के राजलेख द्वारा कंपनी के व्यापार के साथ साथ विधि एवं न्याय के क्षेत्र में कदम क्या किया गया, शुरू कर दिया गया। मतलब कदम क्या हो गया, शुरू कर दिया गया। किसके लिए, विधि एवं न्याय के क्षेत्र में। विधि एवं न्याय के क्षेत्र में कब शुरू किया गया, सोलह सत्रह सौ के सत्रह सौ छब्बीस के। फिर सन 1726 के राजलेख द्वारा बंबई एवं कलकत्ता, देखिए बंबई और कलकत्ता में निगम की स्थापना की गई तथा मेयर एवं एल्डरमैन को इसका प्रशासन सौंपा गया। किसको किसको, मेयर एवं एल्डरमैन को इसका प्रशासन सौंपा गया। यहाँ मेयर कोर्ट की स्थापना भी की गई, जिन्हें अपने क्षेत्राधिकार में उत्पन्न होने वाले सिविल मामलों की सिविल मामलों की सुनवाई सिविल मामलों की सुनवाई का अधिकार दिया गया। अब आगे देखते हैं हम लोग, 1726 के राजलेख से ही मामलों के विचार में क्या प्रदान की गई, सहायता प्रदान की गई। कैसी सहायता प्रदान की गई, देखिए हम लोग देख लेते हैं, इसको इरेज भी करते चले।
देखिए सन सत्रह सौ सत्रह सौ छब्बीस की राजलेख से मामलों के विचारण में सहायता के लिए ग्रांड एवं पेटी जूरी प्रथा का भी शुभारंभ किया गया। अभी आगे हम लोग देखेंगे कि जूरी प्रथा क्या थी। ये जूरी प्रथा, जो जूरी प्रथा है यह भी एक जज के समान थी, लेकिन ये जो जज होते थे इसके लिए एक साथ पूरी समिति बैठाई जाती थी, उसी के आधार पर ये किया जाता। मतलब जैसे आज होता है एक, एक बेंच डबल बेंच, उसी के आधार पर ये भी था, लेकिन इसके जो महत्व थे थोड़े से अलग थे। जूरी प्रथा इस राजलेख, इस राजलेख का मतलब यहाँ पे क्या होगा, 1726 के राजलेख द्वारा कलकत्ता, बंबई तथा मद्रास प्रेसिडेंसियों के राज्यपालों तथा उनकी परिषद को विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई। यह देखिए बात महत्वपूर्ण है हमारे लिए और आपके लिए भी। क्या है कि 1726 के राजलेख द्वारा कहाँ कहाँ, कलकत्ता, बंबई तथा मद्रास प्रेसिडेंसी के राज्यपाल तथा उनकी परिषद को विधि बनाने की शक्ति प्रदान की। विधि माने कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई। तो यहां से देखिए आपका जो प्रश्न आ सकता है वो आ सकता है कि किस राजलेख के द्वारा बंबई तथा मद्रास प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसियों के राज्यपाल तथा उनकी परिषद को विधि बनाने की शक्ति प्रदान की गई। तो आप बता सकते हैं आसानी से कि कौन सी थी। ठीक है, चलिए तो अब आगे हम लोग पढ़ते हैं। आगे जो हम लोग पढ़ना था वह था 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, भारत के संवैधानिक इतिहास 1600 से प्रारंभ होता है। यह लगभग 350 वर्षों की यह लंबी यात्रा करने के बाद 1950 में 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लिखकर तैयार होता है। भारतीय संविधान संवैधानिक इतिहास जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना से प्रारंभ होता है और एलिजाबेथ प्रथम के समय से, और यह प्रक्रिया चलती रहती है। और संवैधानिक इतिहास क्या होता है, इसको दो पार्ट में हम अध्ययन के दृष्टिकोण से डिवाइड कर सकते हैं। वो यह है, पहला है ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, फिर दूसरा ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत। ठीक है, दो तरह से इसको हम डिवाइड कर सकते, अध्ययन के दृष्टिकोण से इसे दो तरीके से समझ सकते हैं। कारण क्या है दो तरह समझने का, एक ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, फिर ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत। ठीक है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ चौरासी, तो लेकिन अब जो हम लोग पढ़ेंगे एक एक क्रम से, वो एक एक पढ़ेंगे। पहले पढ़े सत्रह सौ तिहत्तर पढ़ेंगे, सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ तिरानवे, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ तिरपन। मतलब ये ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत ये जो आ, कानून बनाएंगे उनको पढ़ेंगे, फिर ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत इन दोनों को सम्मिलित रूप से अलग अलग करके पढ़ेंगे। सबको प्रयास करेंगे एक एक टॉपिक के अलग अलग अध्ययन करेंगे। और ये वीडियो कैसा लगा आप लोग बताइएगा, क्योंकि इसी क्रम में पूरी तरह संविधान की पूरी वीडियो आपको बनाकर एक एक करके हम आपको उपलब्ध कराएंगे, ताकि आपको अध्ययन और अध्यापन में कोई समस्याएं ना उत्पन्न हो। फिर भी यहाँ से हम आपसे एक प्रश्न पूछना चाहते हैं और शायद हम प्रयास भी करेंगे, आप इस प्रश्न का जवाब देंगे। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस चार्टर एक्ट के तहत हुई थी? भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस चार्टर एक्ट के द्वारा हुई थी? तो इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और इस वीडियो को सभी तक शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोगों तक पहुंच जाए। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत।